मेरे चैनल में आपका स्वागत है। क्या होता है कि जब भी हम नई बोतल लेकर आते हैं मार्केट से तो ये बोतल शुरू में तो ठीक रहती है, बाद में कभी ऐसे भी हो जाता है कि इसमें से ना पानी लीक होने लग जाता है। यदि हम कहीं बाहर जा रहे हैं या स्कूल कॉलेज में जा रहे हैं तो इससे हमारे बैग में हम रखते हैं तो हमारी कॉपियाँ या कपड़े गीले हो जाते हैं और हम बहुत परेशान हो जाते हैं जब हमारा सामान भीग जाता है कि हम इस बोतल को कैसे ले जाएँ और कैसे हम अपने पानी को इसके अंदर डाल सकें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक पन्नी ले लें और पन्नी ना कोने पे से आपको काटनी है इस तरीके से, और काट के अब आपको क्या करना है, बोतल के ऊपर लगा दें और बोतल के ऊपर लगा देने के बाद अब आप इसका ढक्कन लगा दें। तो इससे क्या होगा कि पन्नी की मदद से ना आपका ढक्कन टाइट हो जाएगा और जब भी आप कहीं जाएंगे, कॉलेज जाएं या बाहर कहीं जाएं, तो आप इस बोतल को ले जाएं तो आपका पानी बिल्कुल भी लीक नहीं होगा इस बोतल का। और बहुत ही आराम से इस बोतल को आप कहीं भी रख के ले जा सकते हैं, बैग में रख के ले जाएँ या स्कूल बैग के अंदर रख के ले जाएं, ना कॉपी किताब गीले होंगे ना कपड़े गीले होंगे और बहुत ही मतलब आराम से आप इसके यूज़ कर सकते हैं। जब आपको पानी पीना हो आप पन्नी हटा दें और फिर दोबारा इस पन्नी को लगा दें, इससे आपकी दिक्कत और जो भी परेशानी है वो ख़त्म हो जाएगी। I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए। अगली हैक से फ्रेंड्स क्या होता है, जिनके घर में छोटे बच्चे वगैरह होते हैं तो आम खाने खाने का शौक बड़ों को बच्चों को सबको ही होता है। अब बहुत से लोग तो ऐसे भी होते हैं कि अपने हाथ गंदे करना नहीं चाहते और आम खाने का उन्हें बहुत शौक होता है। बच्चे भी यही कहते हैं कि हमारे हाथ गंदे हो जाएंगे, आप हमें आम खिला दो, इसलिए वो भी मतलब यही जिद करते हैं। तो बहुत ही सिंपल सी टिप बताऊंगी कि हमारे हाथ भी गंदे नहीं होंगे और हम आम भी आराम से खा सकते हैं, है ना, बिना हाथ गंदे किए हुए हम अपने कामों को कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आप ले लें और इसके ऊपर ना आप कट लगा दें अंदर आम की, तीन चार कट लगा दें तो बहुत ही आराम से जो आपका आम है ना ये बाहर निकल आएगा। ये देखिए, और सारा आम जो होता है वो भी आराम से इस तरीके से कर लें और सारा आम इस चक्कू की मदद से आप निकाल दें। अब आपको हाथ सानने की ज़रूरत नहीं है कि हाथ आपके गंदे हों, हाथ आपको हाथ गंदे भी नहीं होंगे। और अब आप इसको चाहे बड़े खाएं या छोटे खाएं या बच्चे खाएं, कोई भी खाए, आराम से इन आमों को खा सकते हैं, है ना फ्रेंड्स। है कितनी काम की टिप, और हमारे हाथ भी गंदे नहीं हुए और हम आराम से इन आमों को खा सकते हैं। अगली हैक से फ्रेंड्स में, सॉरी दूसरी टिप मैं आपको बताती हूँ कि आम हम बिना हाथ गंदे करे दू, दूसरी तरीके से कैसे खा सकते हैं। तो इस आम को ले लीजिए आप, ठीक है, दूसरा हिस्सा जो और एक चम्मच लीजिए और इस तरीके से आप जैसे हम आइसक्रीम खाते हैं इस तरीके से आप इसके अंदर से निकाल के आम खा लें। इसमें से भी सारा आम निकल जाएगा, आम इसके अंदर हमारा वेस्ट नहीं जाएगा और चम्मच की मदद से भी हम आराम से आम खा सकते हैं। देखिए कितने आराम से हमारा आम निकल रहा है और हमारे हाथ भी गंदे नहीं होंगे और हम अपना काम जो मुश्किल वाला काम है ना, हाथ गंदे करने वाला, वो भी हमारा नहीं होगा। अगली एक से फ्रेंड्स मेरी इस तरीके की कैंची को लेकर क्या होता है, हम कितनी भी नई कैंची बाज़ार से ले आएँ लेकिन इनकी धार ना ख़राब हो ही जाती हैं, लेकिन हम परेशान भी हो जाते हैं कि मार्केट जाएं तो कैसे जाएं, है ना। मार्केट भी हम मार्केट में भी धार नहीं कोई करता। तो आपको क्या करना है कि स्टील वाला जूना ले लें और इसको दो तीन मिनट के लिए इसके ऊपर चलाना है। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आप इसके ऊपर चलाएंगे कैंची को तो आप देखेंगे कि आपकी धार ना कैंची की बहुत तेज़ हो जाएगी और आपको कहीं भी मार्केट वगैरह जाने की ज़रूरत भी नहीं है और फ्री का जुगाड़ है हमारा और पैसे भी खर्च नहीं हुए हमारे और हमारा काम भी आसान हो गया। तो आपको दो तीन मिनट के लिए इसी तरीके से इसको इसके ऊपर चलाते रहना है, है ना, लगातार, तो आप देखेंगे कि इसकी धार में काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। इस तरीके अगली हैक से फ्रेंड्स मेरी इस तरीके के पेन के ढक्कनों को लेकर है, ये बेकार पड़े रहते हैं और कोई कोई चाबी तो हमारे लिए इतनी ज़रूरी होती है कि हम इधर उधर रख देते हैं जो हमें समय मिलने पर नहीं मिलती। तो आप इस तरीके से इन पेन के अंदर आप इन चाबियों को ना टांग के रख सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी भी लग रही हैं और जब हमें ज़रूरत पड़े हम उतार के इनको यूज़ कर सकते हैं, फिर दोबारा आप इसको इसी के ऊपर लगा दें, है ना। कितनी मज़ेदार टिप फ्रेंड्स। अगली हैक से फ्रेंड्स मेरी इस तरीके की गैस को लेकर क्या होता है कि जब भी हम गैस को आगे पीछे करते हैं तो कई बार ऐसे होते हैं कि हमारे नीचे के जो पाए होते हैं गैस के वो ख़राब हो जाते हैं। तो आप इस तरीके से ये बोतल के ढक्कन है, इनको लगाकर आप आगे पीछे करें या कुछ भी करें, ये थोड़ी सी ऊपर भी हो जाएगी और हमारी गैस भी सेफ़ रहेगी और आगे पीछे करने में हमें ये ज़्यादा हिलेगी डुलेगी भी नहीं और इसी तरीके से ये रहेगी। तो आप इस तरीके से ढक्कन लगा के अपने कामों को आसान कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए। लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।